हेलो स्टूडेंट्स, बड़ी टेंशन हो रही है जब से CBSE ने एक सर्कुलर जारी किया है। अभी जो लेटेस्ट सिलेबस है जो कल शाम को रिलीज़ हुआ था, उसके बाद से स्टूडेंट्स के मन में बहुत टेंशन हो गई है, बहुत वो पैनिक हो गए हैं। तो बच्चों घबराने की कोई भी बात नहीं है। CBSE ने जो भी सर्कुलर इशू किया है या जो भी डिसीजन लिया है उसमें कहीं ना कहीं आपका बहुत बड़ा बेनिफिट होने जा रहा है। तो उस बेनिफिट क्या है क्या नहीं है उसको ध्यान से सुनिए, ध्यान से समझिए इस वीडियो को एंड तक। साथ में लास्ट में आपको मैं ये भी बताऊंगा कि आपको अपनी जो प्रिपरेशन है वो किस तरह से करनी चाहिए या कि क्या चीज़ें ऐसी हैं जो आपको अभी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। देखिए, सबसे पहले हम उस सर्कुलर की बात कर लेते हैं जिसकी वजह से आप सबके मन में एक घबराहट सी हो गई है, यार अचानक एकदम ये क्या हो गया कि नवंबर में ही आपके एग्ज़ाम, बोर्ड एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। तो उसके हिसाब से अभी बहुत से बच्चे तो ऐसे हैं शायद उन्होंने अपनी प्रिपरेशन भी स्टार्ट नहीं करी है, तो वो ज़्यादा पैनिक हो गए। जो ऑलरेडी स्टार्ट अपने कर चुके हैं तो वो ज़्यादा परेशान नहीं है इन सब चीज़ों से। फिर भी मैं एक बार इसको आपको मैंने सिंप्लीफाई करके बिल्कुल आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है ताकि आप पूरा पैटर्न के बारे में इजीली समझ पाएँ और ये समझ पाएँ कि आपको साल भर जो भी काम करना है उस काम की इम्पोर्टेंस क्या है। कि बहुत से स्टूडेंट जो है स्कूल का जो काम है वो प्रॉपरली नहीं करते हैं because of board exam. लेकिन अब इस साल, क्योंकि जैसे आपने पिछले इस साल भी देखा था जो ये करंट सेशन अभी गया है, इसमें भी इंटरनल असेसमेंट और जो प्रोजेक्ट वर्क किए थे बच्चों ने उसके मार्क्स पर टीचर्स ने उनको मार्क्स दिए हैं जो CBSE की गाइडलाइंस थी उसके अकॉर्डिंग। इस साल भी आपको वो मेंटेन करके रखना है। आपको जो भी स्कूल का काम मिलेगा या जो भी आपको वर्क मिलेगा उसको भी आपको मेंटेन करना है, क्योंकि सिचुएशन का कुछ भरोसा नहीं है क्या सिचुएशन होगी। तो हो सकता है कि आपके जो इंटरनल असेसमेंट होते हैं या प्रोजेक्ट वर्क होते हैं या आपकी, अ, प्रोजेक्ट फाइल्स होती हैं उसके हिसाब से आपके मार्क्स वहाँ पर लगाए जाएँ। तो ये पूरा का पूरा सिस्टम हम यहाँ पर समझते हैं। देखिए, आपका जो पूरा सिस्टम है बोर्ड ने उसको दो टर्म में डिवाइड कर दिया, टर्म वन और टर्म टू। अगर हम सिलेबस वाइज बात करें तो सिलेबस को अप्रोक्सीमेटली 50% इसको डिवाइड किया जाएगा। अभी सिलेबस यहाँ पर इशू नहीं किया है CBSE ने, लेकिन लगभग लगभग आइडिया ये दिया गया है कि लगभग 50% सिलेबस आपका टर्म वन में होगा और 50% सिलेबस आपका टर्म टू में होगा। बेनिफिट आपको यहाँ पर क्या है कि जो टर्म वन में सिलेबस आएगा वो टर्म टू में बिल्कुल भी नहीं आएगा। यानी आपको जो फाइनल पेपर जब देना होगा, ये टू, टू आवर्स का जो पेपर होगा, इसके लिए आपको जो प्रिपरेशन आप पहले कर चुके हैं, यानी जो टर्म वन के लिए चैप्टर्स आप पढ़ चुके हैं या टॉपिक्स पढ़ चुके हो, वो टॉपिक्स आपको दोबारा नहीं करने पड़ेंगे। बहुत बड़ा बेनिफिट है बच्चों, आपको पूरा का पूरा बुक, पूरी की पूरी सिलेबस दोबारा से नहीं करनी पड़ेगी। सबसे बड़ा बेनिफिट तो आपको यही होने वाला है। जो टर्म वन के अंदर क्वेश्चन पेपर आएगा वो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होगा, 90 मिनट्स आपको उसमें टाइम मिलेगा। अब उसमें जो क्वेश्चंस होंगे वो स्टडी, जो रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं वो हो सकते हैं, उसके अलावा केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है वो भी हो सकते हैं उसके अंदर। और जो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होता है, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में जैसे आप नॉर्मल शॉर्ट आंसर या वेरी शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर, सब तरह के क्वेश्चन उसमें इंक्लूड होंगे। तो ये पेपर आपका यहाँ पर टू आवर्स का पेपर होगा। अब उसके बाद जो पेपर आपका होना कब है, जिसके लिए सबसे ज़्यादा बच्चे पैनिक हो रहे हैं, जो टर्म वन है वो नवंबर से दिसंबर का, यानी चार से लेकर आठ हफ्तों तक का टाइम CBSE प्रोवाइड करेगी, उसके हिसाब से वो कैलेंडर बनाया जाएगा। और जो फाइनल टर्म टू है आपका वो मार्च अप्रैल में अगले साल यहाँ पर किया जाएगा। जो क्वेश्चन पेपर यहाँ पर जो नवंबर दिसंबर में टर्म वन का क्वेश्चन पेपर आने वाला है, वो क्वेश्चन पेपर स्कूल्स तैयार नहीं करेंगे, जो CBSE है वो स्कूल्स को क्वेश्चन पेपर भेजेगी, प्लस मार्किंग स्कीम भी भेजेगी, साथ में एक चीज़ और भेजेगी, एक एक्सटर्नल सुपरवाइज़र भी भेजेगी, ऑब्जर्वर भी भेजेगी, ताकि जो CBSE एग्ज़ाम है वो सही तरीके से स्कूल में कंडक्ट किए जाएँ, उसमें किसी भी तरह की कोई स्कूल पार्शलिटी ना कर सके। और जो टर्म टू है वो तो CBSE खुद ही अपना एग्ज़ाम कंडक्ट करेगी, जो सेंटर्स होंगे या स्कूल्स होंगे, जैसे भी सिचुएशन होगी उसके हिसाब से CBSE इन एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करती है। तो नेचुरल है कि जो क्वेश्चन पेपर है वो CBSE के थ्रू ही आएगा। अब यहाँ पर जो सिचुएशन हमारे पास सामने आ रही है कि उसमें टर्म वन है और टर्म टू है, इन केस जैसे कि इस साल हुआ है, आपका टर्म वन नहीं हो पाता या टर्म टू नहीं हो पाता या दोनों ही केस नहीं हो पाते, तो उस सिचुएशन में क्या हो सकता है। पहली सिचुएशन है कि जैसा कि हम होप कर रहे हैं कि सिचुएशन सारी की सारी नॉर्मल हो जाए। ये जो कोविड नाइन्टीन की वजह से लोग परेशान हो चुके हैं, ये सिचुएशन बहुत लंबी खिंच गई है, तो ये सिचुएशन नॉर्मल हो जाए, आप नॉर्मल अपने पेपर दे पाएँ। उस केस में क्या होगा, फिफ्टी परसेंट की वेटेज आपकी टर्म वन की होगी, फिफ्टी परसेंट वेटेज आपकी टर्म टू की होगी, यानी इक्वली मार्क्स उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाएंगे। उसके बेस पर आपका जो रिजल्ट है, ये थ्योरी मार्क्स की बात कर रहा हूँ, प्रैक्टिकल अलग है, ठीक है। ये फिफ्टी परसेंट वेटेज मार्क्स दोनों दोनों के ऐड करके आपको टोटल उसके मार्क्स कर दिए जाएंगे। दूसरी सिचुएशन है कि अगर टर्म वन आपका पॉसिबल नहीं हुआ, अगर किसी भी वजह से, क्योंकि अभी सिचुएशन सबसे पहले आपके टर्म वन ही होने दोनों में से, तो सिचुएशन अगर ऐसी ना हुई कोविड की, आप टर्म वन के लिए स्कूल में जा सको या सेंटर्स पे जा सको, एग्ज़ाम तो वो होगा आपका, लेकिन वो हो सकता है ऑनलाइन या ऑफलाइन मोड में आप घर से एग्ज़ाम देंगे। तो ऐसे केस में क्या होगा कि आपकी जो वेटेज है टर्म वन की वो डिक्रीज़ कर दी जाएगी। ऐसा नहीं है कि वो ख़त्म कर दी जाएगी, उनकी जो वेटेज है वो तो होगी, लेकिन कुछ परसेंटेज उसकी वेटेज डिक्रीज़ कर दी जाएगी, क्योंकि आप लोग घर से उसको एग्ज़ाम को देंगे। और जो आपकी टर्म टू है उसकी वेटेज इंक्रीज़ कर दी जाएगी उसको बैलेंस करने के लिए। यहाँ पर ये कौन सा केस था, अगर आपका टर्म वन का एग्ज़ाम नहीं होता है। अगर हम दूसरा केस लेते हैं कि सिचुएशन थोड़ी सी स्टार्टिंग में नॉर्मल होगी, टर्म वन एग्जाम हो गई, आपने स्कूल्स में या सेंटर्स में जाके जैसा भी CBSE आपको गाइड करेगी उसके हिसाब से आपने टर्म वन के एग्जाम्स दे दिए, लेकिन टर्म टू तक आते आते फिर सिचुएशन आपकी ख़राब हो गई और वहाँ पर टर्म टू है वो आपका पॉसिबल ही नहीं हुआ।
अब टर्म टू अगर पॉसिबल ही नहीं हुआ तो उसकी कुछ वेटेज होगी ही नहीं। तो यहाँ पर जो वेटेज, लेकिन टर्म ऐसा नहीं होगा कि जो टर्म वन की वेटेज से ही आपको रिजल्ट दिया जाएगा। टर्म वन की वेटेज तो इंक्रीज कर दी जाएगी, लेकिन जो इंटरनल असेसमेंट है उसको यहाँ भी इंपॉर्टेंस मिलेगी और उसकी वजह के से आपके जो मार्क्स हैं वो कम या ज़्यादा हो सकते हैं। इसलिए इंटरनल असेसमेंट को बिल्कुल भी हल्के में ना लें। अगर टर्म वन और टर्म टू दोनों ही नहीं हो पाते हैं, सिचुएशन दोनों केसेस में ही ख़राब रहती है, आप सेंटर्स पे जाके एग्ज़ाम नहीं दे पाते हैं, आप ऑफलाइन या ऑनलाइन एग्ज़ाम्स देंगे। ऑफलाइन का मतलब हो गया कि आप अपने घर पे एग्ज़ाम देंगे, बाद में आंसर शीट अपनी डिपॉजिट करेंगे स्कूल्स में, या फिर ऑनलाइन आप एग्ज़ाम देंगे तो एग्ज़ाम तो वो आपका हो गया, लेकिन उसकी जो वेटेज है वो यहाँ पर सारे रिजल्ट पे इम्पैक्ट नहीं डालेगी। आपका जो रिजल्ट है वो इंटरनल असेसमेंट, प्रोजेक्ट या आपकी जो प्रैक्टिकल वर्क होता है उसके आधार पर और टर्म वन टर्म टू के जो मार्क्स हैं इन सबको मिला जुला के आपका जो रिजल्ट है वो तैयार किया जाएगा। यानी इसका मतलब ये हुआ कि आपको थ्रू आउट स्कूल के थ्रू जो भी काम मिलता है, जो असेसमेंट मिलते हैं, वो आपको टाइमली सबमिट करने चाहिए और उनको सिंसियरली आपको ट्राई भी करना चाहिए, ताकि अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए तो उसकी वजह से आपके मार्क्स में किसी भी तरह की कमी ना हो। I think ये पूरा का पूरा पैटर्न आपको समझ में आ गया होगा। टर्म वन नहीं होगा तो क्या होगा, टर्म टू नहीं होगा तो क्या होगा, अगर दोनों ही नहीं होंगे तो क्या होगा, ये सब कुछ आपको समझ में आ गया। अब दूसरी बात पे आते हैं कि आपको अपनी तैयारी क्या करनी चाहिए। बहुत से स्टूडेंट्स का कमेंट आया कि सर अभी हम अगर इसके हिसाब से तैयारी करें, टर्म वन के हिसाब से तैयारी करें, तो हम जो लेंदी क्वेश्चंस हैं उनको स्किप कर दें, हम सिर्फ छोटे-छोटे क्वेश्चंस करें ताकि हमारी इसकी तैयारी हो जाए। तो बच्चों एक चीज़ ध्यान रखो कि आपके मतलब टर्म वन जब कंप्लीट होगा और टर्म टू जो गैप होगा वो दो से तीन महीने का आपको गैप मिलेगा। अब इन दो से तीन महीनों के अंदर ये पॉसिबल नहीं है कि आप पूरा फिफ्टी परसेंट सिलेबस कवर कर सको। तो अभी जैसी आप अपनी पढ़ाई चल रही है, जैसा भी आपका स्टडी रूटीन बना हुआ है, कंटिन्यूसली अभी उसको रखो, कुछ छेड़ने की उसको ज़रूरत नहीं है। पहले सिलेबस को आने दो कि CBSE आपको क्या सिलेबस प्रोवाइड करती है, किस तरीके से देती है, फिर उसके हिसाब से आप अपने टीचर्स के साथ मिलकर एक स्ट्रेटजी बना सकते हैं कि आपको कौन से चैप्टर्स पहले करने चाहिए, उसमें किस तरीके से क्वेश्चंस आपको करने चाहिए। तो अभी मैं आपको सिर्फ ये सजेस्ट करूंगा, बिल्कुल भी पैनिक ना हो, जैसे आप नॉर्मल रूटीन में अपनी स्टडी कर रहे थे वैसे ही स्टडी करते रहो, सिलेबस को आने दो। बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक अपनी स्टडी स्टार्ट नहीं करी है, तो भाई आप लोग जाग जाओ, क्योंकि आपके लिए पेपर और ज़्यादा, अ, ये समझ सकते हो कि बहुत जल्दी आने वाले हैं, क्योंकि अगर आपने अभी तक भी पढ़ाई नहीं करी है। लेकिन किसी भी सिचुएशन में आपको बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। अप्लाइड मैथमेटिक्स का कंटेंट मैं अपने चैनल के थ्रू आपको लगातार दे रहा हूँ। तो अप्लाइड मैथ्स में क्या करना है, कैसे करना है, कब एमसीक्यू करने हैं, किस चैप्टर के एमसीक्यू करने हैं, वो सब कुछ मैं आपको डिटेल में बता दूंगा। अभी किसी तरह की बातों में ना आए, किसी तरह की, अ, क्योंकि जब एक नई चीज़ आती है, आ, कोई सर्कुलर आता है, तो कई तरह की बातें होने लगती हैं कि ऐसे होगा, ऐसे होगा, ऐसे होगा। सब लोग अपने एजम्पशन देने लगते हैं कि शायद ऐसा होगा, शायद ऐसा होगा। तो शायद पे अभी किसी के भी ना जाएं। जब तक सिलेबस आपका कंफर्म नहीं हो जाता तब तक ये मत सोचो कि यूनिट वन एमसीक्यू में आएगी, यूनिट टू एमसीक्यू में आएगी या यूनिट एट एमसीक्यू में आएगी। अभी CBSE को अपना सिलेबस बनाने दो, उसे आपके सामने आने दो, उसके बाद डिसाइड करेंगे हम कि हमें किस तरीके से आगे प्रोसीड करना है। अप्लाइड मैथमेटिक्स के जो स्टूडेंट हैं उनको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपके साथ मैं हूं, तो आपको मैं गाइड करता रहूँगा कि आपको क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है। तो बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है बच्चों, ठीक है। आई होप इस वीडियो के थ्रू आपके जो डाउट्स हैं कुछ हद तक क्लियर हो चुके होंगे। फिर भी अगर किसी को कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है या कोई अपनी बात कहना चाहता है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकता है, या जो Telegram Channel हमारा बना हुआ है gaur classes का, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर आप अपनी क्वेरी पोस्ट कर सकते हो, दूसरों की क्वेरी आती है तो उसको आप सॉल्व भी कर सकते हो। आपस में मिलजुल कर इसी तरह से आगे बढ़ते रहना है और इसी तरह से हमें सक्सेस भी ज़रूर मिलेगी, डेफिनेटली मिलेगी। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.